सिनेमा का ऐसा कौन ही कदरदान होगा जिसने इनका नाम नहीं सुना होगा, या फिर इनका चेहरा देखकर इनकी फिल्में किसी को याद ना आई हो। हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड की खूबसूरत अदाकारा माला सिन्हा की। बाल कलाकार की हैसियत से इन्होंने अपना फिल्मी सफ़र शुरू किया था, लेकिन इसके बाद जैसे जैसे इनकी जवानी भरे दिन आते रहे, इन्होंने पांच जनरेशन तक अभिनेताओं के साथ में काम किया और एक से बढ़कर एक शानदार फिल्में बॉलीवुड के थाली में परोस कर सबको दे दी। इनके शुरुआती जीवन की बात करें तो माला सिन्हा का जन्म 11 नवंबर 1936 को कलकत्ता में हुआ। इनके माता-पिता ईसाई थे और इनके पिता का नाम एल्बर्ट सिन्हा था और वो एक बंगाली थे, जबकि इनकी माँ नेपाल से ताल्लुक़ रखती थी। माता-पिता ने इनका नाम एल्डा सिन्हा रखा था, लेकिन जैसे ही इनका स्कूल में दाखिला हुआ तो हर कोई इन्हें डालडा डालडा कहकर चिढ़ाया करता था। यही वजह है कि नन्ही माला को बचपन में माता-पिता ने जो नाम दिया था वो पसंद नहीं था। हालांकि एल्डा यानी माला को नया नाम मिला था कुछ सालों के बाद। वो नया नाम माला नहीं था बल्कि बेबी नजमा था। एल्डा से बेबी नजमा कैसे बनी और फिर उसके बाद में माला सिन्हा इनका नाम कैसे पड़ा, ये किस्सा बड़ा ही दिलचस्प है। चलिए जानते हैं। दरअसल माला जब छोटी थी तो इनके पिता अक्सर इनके माँ और इनके साथ फिल्में देखने जाते थे और जब ये छोटी सी थी तभी इन्हें एक्ट्रेस बनने का ख्वाब मन में पनपने लगा। राज कपूर और दिलीप कुमार जैसे सितारे इन्हें पसंद आने लगे। फिल्मों में अक्सर माला पर कुछ ऐसा हुआ कि ये छोटी ही उम्र में गाने लगी और ये बहुत सुरीला गाती थी। और जब इनके पिता ने इनका गायकी के लिए ऐसा लगाव देखा तो गायकी की शिक्षा दिलानी इन्हें शुरू कर दी। गायकी के साथ ही इनको एक्टिंग का शौक भी छोटी उम्र से लग गया। यही वजह है कि अगर जब भी स्कूल के अंदर कोई भी फंक्शन होता तो माला ज़रूर उसमें अपनी अदाकारी को पेश किया करती। अरुंधति बॉस ने जब एल्डा को इतने सारे लोगों के सामने बिना किसी झिझक के गाते और परफॉर्म करते देखा तो वो समझ गए थे कि इस लड़की में ज़रूर कोई ना कोई बात है। उन्होंने माला सिन्हा के पिता से बात किया और उसके बाद में इन्हें एक फिल्म में लेने की इच्छा को जाहिर की। दोस्तों, आपको ये भी बताते चलें कि एल्बर्ट सिन्हा ने एल्डा को फिल्मों में काम करने की इजाज़त दे दी और इस तरह 1946 में फिल्म जय वैष्णो देवी में पहली दफ़ा एल्डा बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट दिखी थी। हालांकि ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं और इस फिल्म से एल्डा ने अपना नाम बदलकर बेबी नजमा रख लिया था। फिर कलकत्ता फिल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम बन गई थी माला सिन्हा। आइए जानते हैं कि आखिर ऐसा भी क्या हुआ था। पहली फिल्म के बाद जब बेबी नजमा उर्फ माला सिन्हा ने कुछ और फिल्मों में चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर काम किया, फिर उन्नीस सौ चौवन में आई फिल्म ढूली में पहली दफ़ा Mala Sinha as an actress नजर आई और यही वो फिल्म थी जिसमें इनका नाम बेबी नजमा से बदलकर माला पड़ा, क्योंकि अब ये बड़ी हो गई थी और इन पर बेबी नजमा नाम बिल्कुल भी जचता नहीं था।
भूली में माला सिन्हा एक सपोर्टिंग एक्ट्रेस थी और आगे भी कई फिल्मों में इन्होंने छोटे छोटे रोल्स में ही काम किया और धीरे धीरे अपनी एक्टिंग की स्किल्स को निखारा और इन्हें सपोर्टिंग किरदारों में निभाकर माला सिन्हा कलकत्ता फिल्म इंडस्ट्री का एक लोकप्रिय नाम भी बन गई थी और लोगों ने इन्हें जानना पहचानना भी शुरू कर दिया था। एक तस्वीर जो उन्होंने बॉम्बे में खिंचवाई थी, वो कलकत्ता फिल्म इंडस्ट्री में जब माला सिन्हा का बढ़िया नाम होने लगा तो उनकी ख्याति देश के दूसरे हिस्सों में पहुंची और इसी बीच इन्हीं की एक तस्वीर फिल्म फेयर मैगजीन में भी छपी और इत्तेफाक से उस जमाने के डायरेक्टर अमिया चक्रवर्ती ने उसे देखा और उन्हें माला सिन्हा का चेहरा एक एक्ट्रेस के रूप में बहुत ज़्यादा पसंद आया। फिर किस बात की देरी थी? उनकी पर्सनैलिटी को पसंद करते ही उन्होंने अपनी फिल्म बादशाह में उन्हें काम करने का ऑफर दिया। माला को जैसे ही इसी मौके की ही तलाश थी। बचपन से वो फिल्मों को देखकर फिल्मों में नाम कमाने के सपने ही तो देखती थी और उसके बाद ये अपने माता पिता को साथ में लेकर मुंबई आई। फ्लॉप फिल्मों में भी छा गई थी माला सिन्हा। माला सिन्हा की बात करें तो बादशाह में काम करने के बाद इनकी वो फिल्म बहुत बुरी तरह फ्लॉप हुई, जिसमें इनके हीरो प्रदीप कुमार थे। हालांकि इस फिल्म में भी सपोर्टिंग एक्ट्रेस ही थी। कुछ लोग कहते हैं कि माला सिन्हा की पहली फिल्म हैमलेट थी, जो कि इसी साल उन्नीस सौ चौवन में आई थी। लेकिन सच ये है कि माला की पहली फिल्म बादशाह थी। हालांकि ये बात अलग है कि ये फिल्म रिलीज लेट हुई थी, लेकिन देखा जाए तो दोनों ही फिल्में फ्लॉप थी, तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि इन्होंने कौन सी फिल्म को पहले किया और कौन सी फिल्म को बाद में किया। इसके बाद में माला ने रियासत, एकादशी और शोला नाम की फिल्मों में भी काम किया। बतौर लीड एक्ट्रेस माला की पहली हिंदी फिल्म की बात की जाए तो ये थी केदार शर्मा की रंगीन रातें, जो कि 1956 में आई। केदार शर्मा ने माला को ये फिल्म गीता दत्त जी के कहने पर दी थी, जिसने माला की मुलाकात उसी वक्त हो गई थी जब वो मुंबई में नई नई आई थी। लेकिन इतनी मेहनत के बाद भी माला को कोई खास पहचान नहीं मिल पा रही थी और उन्हें असली पहचान दिलाई फिल्म प्यासा ने। ये फिल्म थी गुरुदत्त की और माला सिन्हा को अपनी मास्टरपीस फिल्म में प्यासा में मीना घोष का बेहद दमदार किरदार दिया गया था। माला ने भी उसे बड़ी शिद्दत से निभाया और प्यासा की सफलता में माला सिन्हा एक अहम हिस्सा बन गई। धूल का फूल इनके करियर की मील की पत्थर साबित हुई। प्यासा के बाद में इन्होंने परवरिश, फिर सुबह होगी, देवर भाभी, मैं नशे में हूँ, लव मैरिज जैसी बड़ी फिल्मों पर हाथ मारा। लेकिन अपने करियर की अगली बड़ी नोटेबल फिल्म थी महान डायरेक्टर स्वर्गीय यश चोपड़ा की डायरेक्टोरियल डेब्यू फिल्म धूल के फूल। इस फिल्म में माला सिन्हा मीना नाम की ऐसी बिन ब्याही माँ के किरदार में नजर आई थी, जो कि समाज के डर से अपनी औलाद को ही छोड़ देती है। इस फिल्म के बाद माला सिन्हा बॉलीवुड की उस जमाने की टॉप रेटेड एक्ट्रेस में से शुमार हो गई थी और फिर इन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
माला सिन्हा ने हिंदी के साथ साथ तेईस बंगाली फिल्मों में भी काम किया और अपने करियर की बात देखी जाए तो माला ने अब तक कम से कम सौ से भी ज़्यादा फिल्मों में काम कर लिया था। साथ ही माला मेथीघर नाम की एक नेपाली फिल्म में भी काम कर रही थी, जिसमें इनके हीरो चिदम्बर प्रसाद लोहानी थे। 1966 में रिलीज हुई इस फिल्म की शूटिंग नेपाल में ही हुई थी। इसी फिल्म की शूटिंग के दौरान इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और आखिरकार उन्नीस सौ अड़सठ में दोनों ने शादी कर ली। माला सिन्हा की एक प्यारी सी बेटी भी है जिसका नाम प्रतिभा सिन्हा है और प्रतिभा भी कुछ हिंदी फिल्मों में काम कर चुकी है। हालांकि इनको बिल्कुल भी कामयाबी नहीं मिल पाई और कोई भी इन्हें शायद माला सिन्हा के नाम से जानता भी ना हो कि ये माला सिन्हा की बेटी हैं। माला सिन्हा की बेटी ने अपनी नाकामयाबी देखते हुए फिल्मों से रुख हटा लिया और उसके बाद में कभी भी एक्टिंग नहीं की। माला सिन्हा के जीवन का सबसे मुश्किल दौर वो था जब उन्होंने अपने मुंह से एक ऐसी बात कही जिससे देश भर में उनकी काफ़ी बदनामी हुई। एक बार उनके घर पर इनकम टैक्स की रेड पड़ी और उनके बाथरूम की दीवार से 12 लाख रुपए कैश बरामद हुआ। उस समय ये बहुत बड़ी रकम थी। माला के पिता ने उन्हें ये बोला, उन्हें ये सजेस्ट किया कि वो वकील से कहें कि पैसे दिलवाने का कोई रास्ता बताओ। उनके वकील ने कहा अगर अदालत में वो ये कहें कि उन्होंने ये पैसे जिस्म फरोशी से कमाए हैं तो ये 12 लाख रुपए बच सकते हैं। ये सुनकर माला के पिता अब सकपका गए कि क्या करें, लेकिन माला ने अपनी मेहनत की कमाई को बचाने के लिए लोगों के सामने ये गवाही भी दे दी और उस दिन के बाद से वो काफ़ी उदास और दुखी भी रहने लगी और काफ़ी समय तक उनकी आलोचना भी की गई। दोस्तों, माला सिन्हा को एक चीज़ का अफसोस हमेशा रहेगा, दिलीप साहब के साथ काम ना करने का। एक दफ़ा माला को दिलीप साहब के साथ एक फिल्म ऑफर हुई, लेकिन डेट्स ना होने के चलते माला को वो फिल्म छोड़नी पड़ी। रिटायरमेंट के बाद वो घर पर ही गुनगुनाती है। अगर माला सिन्हा की आखिरी मूवी की बात करें तो सबसे आखिरी में उन्नीस सौ चौरानवे में वो जिद नाम की मूवी में नजर आई थी, जिसमें वो दादी माँ के रोल में दिखी थी। इस फिल्म के बाद माला सिन्हा ने फिल्मों से रिटायरमेंट ले ली और उसके बाद में कभी भी फिल्मों का रुख दोबारा नहीं किया। माला सिन्हा को शुरू से ही गायकी का शौक था और बचपन में एक्ट्रेस बनने के साथ में वो एक गायिका भी बनना चाहती थी, लेकिन जब उन्होंने एक्टिंग छोड़ी तो गायकी को वापस थाम लिया और उसके बाद में वो अपने घर पर ही अक्सर गुनगुनाती रहती हैं और वो हमेशा अपने संगीत से जुड़ी रहती हैं। दोस्तों, कुछ ऐसी थी माला की ज़िंदगी। आपको इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके बताएं और इसी तरह की अपडेट्स के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें।